वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। एंड इस वीडियो के अंदर बात करने वाले कि हमें Bray Wyatt का फर्स्ट अपोनेंट कौन देखने को मिल सकता है रिटर्न के बाद। तो इसको लेकर यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है, तो इस थिंग के ऊपर डिटेल में बात करेंगे। एंड Bray Wyatt की हमें यहाँ पर न्यू टाइटल भी देखने को मिल रही है, जो कि कस्टम टाइटल है, Bray Wyatt के लिए बनाई गई थी। तो इसको भी लेकर यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है, तो इस थिंग के ऊपर ही बात करेंगे। और Roman Reigns and Paul Heyman को भी लेकर यहाँ पर हमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थिंग रिवील होते हुए दिखाई दी है, तो इस थिंग के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। एंड ऑल्सो और भी अच्छी खासी अपडेट होने वाली है इस वीडियो के अंदर गोल्डबर्ग एंड ब्रॉन ब्रेकर को लेकर एंड बॉलीवुड बॉयज़ को लेकर और लोगन पॉल को भी लेकर, तो काफ़ी कुछ होने वाला। तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो। आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं, तो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं एंड टॉपिक की शुरुआत करते हैं ARIEL HELWANI की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि ARIEL HELWANI यहां पर हमें रिसेंट में रिवील करते हुए दिखाई देते हैं कि उनके लाइफ का सबसे वर्स्ट पॉडकास्ट कौन सा था। तो इस थिंग को यहां पर हमें कहते हुए दिखाई देते हैं, जहां पर इनका सीधा सीधा कहना था कि ARIEL HELWANI का जो कि एक पॉडकास्ट हमें देखने को मिला था TONY KHAN के साथ में, तो उस पॉडकास्ट को लेकर यहाँ पर कहते हुए दिखाई देते हैं ARIEL HELWANI की उनके लाइफ का सबसे ज़्यादा वर्स्ट पॉडकास्ट वही था जो कि TONY KHAN के साथ में हुआ था। तो ये कुछ हमें यहाँ पर ARIEL HELWANI जो कि रिवील करते हुए दिखाई देते हैं। एंड ऑल्सो ये भी कहते हैं कि ये पॉडकास्ट इसलिए वर्स्ट बना क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे सिंपल क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, फिर भी TONY KHAN इनका जवाब नहीं दे रहे थे और ना ही देना चाह रहे थे। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा था, जिसको लेकर यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पिस ऑफ होना पड़ा था ARIEL HELWANI को भी TONY KHAN के साथ में इस पॉडकास्ट को लेकर। तो ये कुछ हमें यहाँ पर रिवील होते हुए दिखाई देता है। तो भाई इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है? भाई कंपनी का ऑनर को पॉडकास्ट देने आता है नहीं, क्या ही कर सकते हैं भाई। अपने विंस मैकमैहन का क्या बढ़िया पॉडकास्ट गया था ना, और ट्रिपल एच का भाई एकदम खतरनाक पॉडकास्ट गया था, और भाई TONY KHAN का क्या पॉडकास्ट है। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है ERICK ROWAN की तरफ से। तो ERICK ROWAN को लेकर यहाँ पर हमें अपडेट ये देखने को मिल रहा है कि रिसेंट के इंटरव्यू के अंदर ERICK ROWAN WWE के रिटर्न के लिए ओपन है। इनका यही कहना है कि मैं WWE के साथ में अगर WWE मुझे साइन करना चाहती है तो मैं WWE के साथ में एक बार फिर से अपनी स्टोरी को कंटिन्यू करना चाहता हूं और WWE के अंदर मैं रिटर्न करना चाहता हूं। तो ये कुछ हमें यहाँ पर ERICK ROWAN की तरफ से देखने को मिलता है। That means कि यहाँ पर ERICK ROWAN ready है अपने WWE return के लिए, अगर यहाँ पर WWE उनको कॉन्ट्रैक्ट ऑफर करती है। सो होप करते हैं कि हमें ऐसा ही कुछ देखने को मिले और हमें ERICK ROWAN अपना रिटर्न करते हुए दिखाई दे जाए। एंड होप करते हैं कि वाइट फैमिली भी देखने को मिले और जो Bray Wyatt का फैक्शन है वाइट सिक्स, उसके अंदर भी हमें हो सकता है ERICK ROWAN अगर देखने को मिलते तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है बॉलीवुड बॉयज़ को लेकर। तो बॉलीवुड बॉयज़ को लेकर यहाँ पर हमें एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फोटो रिवील होते हुए दिखाई दी है, जो कि ऑल एलिट Wrestling यानी कि AEW के डार्क की है, जहां पर हमें यह देखने को मिल रहा है कि जो बॉलीवुड बॉयज़ हैं वो हमें अपना डेब्यू करते हुए दिखाई दे चुके हैं ऑल एलिट Wrestling के अंदर AEW के डार्क में। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और काफ़ी बड़ी अपडेट यहाँ पर देखने को मिल रही है, जो कि बॉलीवुड बॉयज़ को लेकर।
सो होप करते हैं कि उनका फ्यूचर ऑल एलिट Wrestling के अंदर काफ़ी बढ़िया रहेगा। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है ब्रॉन ब्रेकर एंड गोल्डबर्ग को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि जो हमें इस हफ्ते का NXT देखने को मिला था, जहां पर ब्रॉन ब्रेकर ने काफ़ी खतरनाक स्पीयर दिया था इलिया ड्रैगनो को, तो उस स्पीयर को यहाँ पर गोल्डबर्ग की तरफ से काफ़ी अच्छा खासा रिएक्शन देखने को मिलता है। तो NXT की तरफ से WWE NXT के अकाउंट की तरफ से Instagram पे जो वीडियो देखने को मिला था जो कि रील में डाला गया था, तो यहाँ पर हमें उसके ऊपर रिएक्ट करते हुए दिखाई देते हैं गोल्डबर्ग, जहां पर कहते हुए दिखाई देते हैं कि you spear like a man, यानी कि तुम काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर स्पीयर मार रहे हो, break them in half kid, यानी कि उसको हाफ में तोड़ के रख दो। तो ऐसा कुछ यहाँ पर गोल्डबर्ग का रिएक्शन था ब्रॉन ब्रेकर के इस स्पीयर पे। तो भाई काफ़ी अच्छा खासा रिएक्शन है, यानी कि गोल्डबर्ग को भी ब्रॉन ब्रेकर का जो कि स्पीयर देने का अंदाज काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। तो ये कुछ हमें यहाँ पर रिएक्शन देखने को मिलता है गोल्डबर्ग की तरफ से ब्रॉन ब्रेकर के इस स्पीयर को लेकर। तो भाई इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है वो मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है राउडी रोंडा राउजी की तरफ से। सो रोंडा राउजी जो कि अपने रिसेंट के लाइव स्ट्रीम के अंदर सेथ रॉलिंस को लेकर काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग थिंग कहते हुए दिखाई देती है, जहां पर इनका ये कहना था रोंडा राउजी का कि सेथ रॉलिंस का 2013 से लेकर 2022 में जितना भी वर्जन देखने को मिला है उनमें से सेथ रॉलिंस का the shield वाला वर्जन जो कि रोंडा राउजी को काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो ये कुछ हमें यहाँ पर रोंडा राउजी कहते हुए दिखाई देती है सेथ रॉलिंस को लेकर। एंड I think मुझे लगता है कि बहुत से लोगों को सेथ रॉलिंस का the shield वाला वर्जन काफ़ी ज़्यादा पसंद होगा, बहुत से लोगों को आर्किटेक्ट वाला होगा। तो आपकी कौन सी पसंद है भाई कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये है जो कि tribal chief head of the table Roman Reigns की तरफ से। तो Roman Reigns को लेकर यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट ये देखने को मिल रही है कि Roman Reigns जो कि अपने पॉल हेमन के साथ में मिलकर अपनी स्टोरीज जो भी उनकी स्टोरी लाइन देखने को मिलती है WWE के अंदर, सारी स्टोरी लाइन के ऊपर क्रिएटिव टीम के साथ में जो भी सारे आइडियाज़ होते हैं बहुत सारी चीज़ों को लेकर यहाँ पर बातचीत करते हुए दिखाई देते हैं, अपने फ्यूड को लेकर, अपने क्रिएटिव आइडियाज़ को लेकर, स्टोरी लाइन को लेकर। तो ये सारी चीज़ें जो कि इकट्ठा Roman Reigns and Paul Heyman decide करते हुए दिखाई देते हैं। तो ये कुछ हमें यहाँ पर Roman Reigns and Paul Heyman को लेकर ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है प्रो रेसलिंग इलस्ट्रेटेड की तरफ से, जो कि रिवील होते हुए दिखाई देता है। तो यानी कि अपने क्रिएटिव आइडियाज़ को लेकर और स्टोरी लाइन को लेकर जो भी प्लान करना रहता है पॉल हेमन Roman Reigns दोनों साथ में करते हैं। और लोगन पॉल के साथ में जो करंट स्टोरी लाइन चल रही है इसको भी लेकर जो सारे आइडियाज़ हैं वो सारे ideas Roman Reigns, Paul Heyman और WWE की क्रिएटिव टीम सारे लोग मिलकर एक साथ काम कर रहे हैं। तो ये कुछ काफ़ी बड़ी अपडेट और अच्छी खासी अपडेट है जो कि क्रिएटिव टीम को लेकर, Roman Reigns को लेकर और पॉल हेमन को लेकर, और इसीलिए हमें यहाँ पर जो स्टोरी लाइन है वो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिलती है। सो होप करते हैं कि हमें आने वाले समय में और भी इंटरटेनिंग स्टोरी लाइन देखने को मिले। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है लोगन पॉल की तरफ से। तो लोगन पॉल को जो कि कौन तैयार कर रहा है, ट्रेनिंग कौन दे रहा है क्राउन ज्वेल 2022 के लिए। तो इसको लेकर यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिलती है, जहां पर हमें ये देखने को मिल रहा है कि लोगन पॉल को रिंग के अंदर ट्रेनिंग देने का काम फिलहाल के टाइम पे ड्रू गुल्लाक करते हुए दिखाई दे रहे हैं। यस, आपने सही सुना, ड्रू गुलाक यहां पर ट्रेन कर रहे हैं लोगन पॉल को और लोगन पॉल की सारी तैयारी का जिम्मा यहां पर ड्रू गुलाक के पास में है और इन रिंग काफ़ी अच्छा खासा काम करवाते हुए दिखाई दे रहे हैं लोगन पॉल को लेकर। और क्राउन ज्वेल के लिए Roman Reigns के मैच के लिए तैयारी यहाँ पर लोगन पॉल की करवाते हुए दिखाई दे रहे हैं ड्रू गुलाक। तो ये कुछ हमें यहाँ पर अपडेट देखने को मिल रही है। एंड लोगन पॉल ने तो जो कि अपने यार्ड के अंदर काफ़ी अच्छा खासा रिंग भी बनवा लिया है WWE का, जैसा कि हम लोग देख ही सकते हैं। तो होप करते हैं कि भाई लोगन पॉल का जो मैच देखने को मिले क्राउन ज्वेल के अंदर Roman Reigns के साथ में, एक अच्छा खासा मैच देखने को मिले, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि क्राउन ज्वेल जो कि अच्छे मैचेस के लिए नहीं, बड़े बेकार मैचेस के लिए जो कि फेमस है। तो होप करते हैं कि Roman Reigns versus Logan Paul एक अच्छा खासा मैच देखने को मिले। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है Bray Wyatt की तरफ से। तो Bray Wyatt यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ट्वीट को लाइक करते हुए दिखाई देते हैं, जो कि हमें TRB की तरफ से देखने को मिलता है, जो कि एक वेरीफाई अकाउंट हमें देखने को मिला Twitter का, जिसकी तरफ से ट्वीट ये देखने को मिला था कि would love to see Windham use the belt we made for him years ago, यानी कि कुछ साल पहले उनके लिए ये बेल्ट तैयार की गई थी Bray Wyatt के लिए, और यहाँ पर ये एक बार फिर से उनको यूज़ करते हुए देखना चाहते हैं और पसंद करेंगे अगर एक बार फिर से वो यूज़ करते हैं इस टाइटल को। तो ये कुछ हमें यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थिंग देखने को मिलता है जो कि TRB की तरफ से, और इस ट्वीट को Bray Wyatt भी लाइक करते हुए दिखाई देते हैं। सो ये एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग साइन देखने को मिल रहा है कि मे बी हमें Bray Wyatt अगर चैंपियन बनते हुए दिखाई देंगे तो उनकी तरफ से ये टाइटल हमें शायद से देखने को मिल सकती है। सो देखते हैं वैसे क्या कुछ देखने को मिलता है। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है Bray Wyatt के नेक्स्ट अपोनेंट को लेकर। तो Bray Wyatt का हमें अगला अपोनेंट कौन देखने को मिल सकता है, तो इसको लेकर यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बैटिंग ऑड्स देखने को मिला है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि यहाँ पर हमें अपडेट ये देखने को मिलता है बैटिंग ऑड्स की तरफ से, तो इनका ये मानना है कि जो फींड का हमें पहला अटैक देखने को मिलेगा, Bray Wyatt का जो पहला अटैक देखने को मिलेगा, बैटिंग ऑड्स के हिसाब से सबसे नंबर 1 पे ड्रू मैकिंटायर है एंड नंबर 2 पे सेथ रॉलिंस है, जैसा कि हम यहाँ पर देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी आप देख ही सकते हो। तो यहाँ पर दो सुपरस्टार नंबर 1 और नंबर 2 पे हैं, एक है सेथ रॉलिंस, एक है ड्रू मैकिंटायर। ड्रू मैकिंटायर यहाँ पर टॉप में है और वो स्मैकडाउन के अंदर है और Bray Wyatt को भी स्मैकडाउन के अंदर शिफ्ट कर दिया गया है। तो ऐसे में कह सकते हैं कि मे बी हमें Drew McIntyre versus Bray Wyatt की स्टोरी लाइन क्या पता चालू होते हुए दिखाई दे जाए। अगर ऐसा कुछ देखने को मिलता है तो काफ़ी बढ़िया रहेगा, क्योंकि Drew McIntyre versus Karrion Kross के स्टोरी लाइन के बाद अगर ड्रू मैकिंटायर खाली बचेंगे तो ऑफकोर्स उनके लिए Bray Wyatt अगर आते हैं तो ये हमें एक काफ़ी अच्छी खासी फ्यूड देखने को मिल सकती है। तो मे भी हमें Bray Wyatt की अगर कोई नेक्स्ट अपोनेंट देखने को मिल सकते हैं तो Bray Wyatt और सेथ रॉलिंस बैटिंग ऑड्स के अकॉर्डिंग चांसेस अच्छे खासे कि ये अपोनेंट देखने को मिले। तो देखते हैं वैसे यहाँ पर हमें WWE क्या कुछ करते हुए दिखाई देती है, तो ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। सो I hope कि आप लोगों को अगर ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो।
और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस। समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने RKO था लगाया।